नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। कांग्रेस महासचिव Randeep Surjewala के एक बयान के बाद सियासी भूचाल आ गया है। जी हां, Randeep Surjewala ने जिस तरीके से कैथल में वहां जनसभा को संबोधित करते हुए ये कहा कि BJP के समर्थक, BJP के वोटर जो हैं वो राक्षस प्रवृत्ति के हैं, उसके बाद अब वो असुर कहने से भी नहीं चूके हैं। लेकिन Randeep Surjewala के इन बयानों पर अब कांग्रेस पार्टी के ही एक वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने टिप्पणी की है, या यूं कहें कि पलटवार किया है। उन्होंने Randeep Surjewala को आईना दिखाते हुए ये कहा कि हम लोगों के जनादेश का सम्मान करते हैं, चाहे वो हमारे पक्ष में हो या हमारे खिलाफ हो। ये बड़ा बयान आचार्य प्रमोद कृष्णम का सामने आया है। एक मीडिया चैनल से बातचीत करते हुए उनकी तरफ से ये बयान दिया गया। लेकिन इससे पहले यही आचार्य प्रमोद कृष्णम एक चैनल में बयान देते हुए ये कह रहे थे कि मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा कह सकते हैं, रणदीप सिंह सुरजेवाला जी ऐसी बातें नहीं कह सकते जो इस देश के मतदाताओं के खिलाफ हो, वो केवल स्पष्ट कर सकते हैं। ये आचार्य प्रमोद कृष्णम का बयान था। लेकिन उसके बाद जब चीजें स्पष्ट हुई कि उन्होंने ऐसा बयान दिया है, उन्होंने BJP पर हमला बोलते बोलते उन्होंने वोटर्स को भी कटघरे में खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि जो BJP को वोट देते हैं वो राक्षस प्रवृत्ति के होते हैं। और जब ये तमाम चीजें सामने आई तो आचार्य प्रमोद कृष्णम ने ये कहा कि हम लोगों के जनादेश का सम्मान करते हैं, चाहे वो हमारे पक्ष के हों या हमारे खिलाफ हों। लेकिन वहीं BJP कांग्रेस पार्टी को बकसने के मूड में नजर नहीं आ रही है, जो बयान Randeep Surjewala की ओर से दिया गया है। आपको ये बताते हैं कि BJP के तमाम नेता, फिर चाहे वो हरियाणा के गृह मंत्री anil vij हो या फिर आ, वो gaurav bhatia हो, BJP के प्रवक्ता, या इसके अलावा तमाम दूसरे नेताओं की ओर से अब Randeep Surjewala पर हमला बोला गया है। कोई घमंडिया कह रहा है तो कोई ये कह रहा है कि दरअसल Randeep Surjewala ने देश की जनता की तुलना राक्षस से की है, जो कि जनता का अपमान है। BJP के नेताओं ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
Randeep Surjewala जी की मुझको लगता है ऑप्टिकल नर्व खराब हो गई है। जिनकी ऑप्टिकल नर्व खराब हो जाती है उनको बहुत ही धुंधला नजर आता है, इसलिए उनको लोगों में शैतान नजर आ रहा है। ये लोग तो प्रजातंत्र के भगवान हैं।
इनको इस प्रकार से कहना ये अच्छी मानसिकता है और इनको अपनी किसी अच्छे आई सर्जन से आँख ठीक करानी चाहिए। अगर कोई ना हो तो मैं बता सकता हूँ एक दो के नाम जो इनको ठीक कर सकते हैं।
कांग्रेस नेता Randeep Surjewala जी का एक बयान आज सामने आया है। ये दिखाता है किस तरह से घमंडिया अब भारत की जो जनता है, और जनता ही जनार्दन होती है लोकतंत्र में, उसका भी अपमान कर रहा है। ये दुख की बात है कि Randeep Surjewala जी ने कहा है, जो भारत के नागरिक भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट करते हैं या समर्थन करते हैं, वो राक्षस प्रवृत्ति के हैं। उनको राक्षस बुला देना स्वयं ये दिखाता है कि आज राक्षस प्रवृत्ति की सोच भारत में घमंडिया में ही है। और ये बात भी समझनी होगी कि ये राहुल गांधी के निर्देशों पे ही ऐसा होता है। अगर आप देखें तो कुछ दिन पहले ही राहुल गांधी जी संसद के पटल पर भारत माता की हत्या हो गई है, ये वक्तव्य दे रहे थे। प्रधानमंत्री जी के लिए रावण से तुलना कर देते हैं और आज Randeep Surjewala जनता को ही राक्षस बुला लेते हैं। मैं बड़ी विनम्रता से एक बात कहना चाहूंगा, नागरिक किसी भी दल के लिए वोट करे, उसका सम्मान होना चाहिए और ये उसका अधिकार है हमारे संविधान के तहत। लेकिन घमंडिया पश्चिम बंगाल में देखें तो अगर कोई सरकार की आलोचना कर देता है तो उसे जान से हाथ धोना पड़ता है और अब कांग्रेस पार्टी उसे राक्षस प्रवृत्ति का बता देती है। विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, 2024 के लोकसभा चुनाव भी आने वाले हैं। ये जो निर्देश राहुल गांधी ने दिए हैं, जनता ऐसा सबक सिखाएगी कि उनको पता चल जाएगा कि भारत के मजबूत लोकतंत्र में जनता ही जनार्दन है, देवतुल्य है और जो राक्षसी मानसिकता रखता है उसका कोई अधिकार नहीं है कि वो भारत में राजनीति कर सके।
कांग्रेस का इतिहास रहा है कि देश को अपमानित करना, देश के स्वाभिमान से खिलवाड़ करना, देश की जनता को अपमानित करना। आज सुरजेवाला पूरे तौर से उनको इशारा किया गया है कांग्रेस के हाईकमान की तरफ से और कांग्रेस की प्रथम जो फैमिली उनके द्वारा कि देश की जनता को अपमानित करो। आज उन्होंने जो सुरजेवाला ने जिस तरह की बातें की है, उनको उनकी तुलना, देश की जनता की तुलना जो है उन्होंने राक्षस से की है और उन्हें शराब भी दिया है।
आज फिर से समझ में आ गया कि कांग्रेस पार्टी का नकाब उतर गया है। कांग्रेस पार्टी जिस तरह से 2014 में, 2019 में और अब एक घमंड वाली जो पार्टी है, घमंडी पार्टी है, और अब एक नया गठबंधन जो घमंडिया गठबंधन बना है, इनका असली चेहरा जो है बेनकाब हो गया है। देश की जनता जिस तरह से 2014 में, जिस तरह से 2019 में, आगे 2024 में और आगे भी जवाब देती रहेगी और इनको बहुत प्रचंड बहुमत से हराएगी, इसलिए कि इनका घमंड चकनाचूर देश की जनता ने किया। और देश की जनता को जो अपमानित कर रहे हैं उससे समझ में आता है क्यों अपमानित कर रहे हैं, इसलिए कि उनके, उन्हें जो राजपाट से हटा दिया है, इसलिए कि उनको चोरी करने से महरूम कर दिया है, तो आज देश की जनता को भी ये गाली देने लगे हैं।
कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के सभी नेता सुरजेवाला सहित वो लोग 2024 की हार होनी तय देखकर विचलित हो गए हैं। राक्षस कौन होता है, राक्षसी प्रवृत्ति किसकी होती है, हम सब जानते हैं। जो गरीब को सताता है वह राक्षस प्रवृत्ति का होता है, जो भ्रष्टाचार करे वह राक्षस प्रवृत्ति का होता है, जो देश हित की बात न करे वह राक्षस प्रवृत्ति की होता है, जो समाज में दमनकारी नीति, समाज के लिए दमनकारी नीति रखता है वह राक्षस प्रवृत्ति का होता है, जो अपने अहम में, अहंकार में रावण की तरह जो डूब जाता है, जैसे कांग्रेस और उसके नेता डूब गए हैं, वह राक्षस और राक्षस प्रवृत्ति का होता है। तो कांग्रेस ने अभी तक जो काम किया है गरीबों का दमन करने का, देश में हमेशा अराजक, अराजक की स्थिति लाने का, तो और इस प्रकार की प्रवृत्ति रखने वाली कांग्रेस खुद राक्षस प्रवृत्ति की है। भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के नेता हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जनता की सेवा और विकास में विश्वास रखने वाले हैं। देश को आत्मनिर्भर बनाकर दो हज़ार सैंतालीस तक दुनिया में सबसे नंबर वन की अर्थव्यवस्था बनाने के संकल्प के साथ चल रहे हैं, ता-, ताकि प्रति व्यक्ति दो हज़ार सैंतालीस तक प्रति व्यक्ति आय भारत का सबसे ज़्यादा हो। गरीबों के घर में खुशियां पहुंचाने वाले हमारे प्रधानमंत्री जी और हमारी पार्टी के लोग दिन रात जन सेवा में लगे हो। देश की सेवा के लिए लगातार दिन रात प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा में और भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जन सेवा और देश सेवा में लगा रहता है। राक्षस प्रवृत्ति के लोग कांग्रेस के लोग हैं। राक्षस के सारे हरकत होते हैं, वह आज़ादी से अभी तक कांग्रेस कर रही है।
तो वहीं केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय का भी बयान सामने आया है और उन्होंने Randeep Surjewala और कांग्रेस पार्टी पर कहीं ना कहीं निशाना साधा है और ये कहा है कि कांग्रेस के लोग 2024 के लोकसभा चुनाव में होने वाली हार से विचलित हो गए हैं, यानी उन्हें हार का डर अभी से सताया जा रहा है और यही वजह है कि उनकी तरफ से कुछ इस तरह के बयान दिए जा रहे हैं जहां सीधे तौर पर उस मतदाता का अपमान हो रहा है जो वोटर कहीं ना कहीं लोकतंत्र में एक बड़ी भूमिका निभाता है। और जाहिर तौर पर सवाल जनता ये भी कर रही है कि जब जनता दरअसल उन्हें वोट देती है, जब उनके समर्थन में वोट देती है तो वो उनके लिए भगवान हो जाती है, लेकिन अगर उन्हें हार का सामना करना पड़ता है तो जनता को वो उस तरीके से गाली देने में, उनके लिए अपशब्दों का इस्तेमाल करने में भी नहीं चूकते हैं। इस तरह की प्रतिक्रियाएं भी अब Randeep Surjewala के इस बयान पर सामने आ रही है। लेकिन जो कांग्रेस महासचिव Randeep Surjewala ने कैथल में बयान दिया है, उस बयान पर माफी मांगने के बजाय उनकी तरफ से एक बार फिर से हमला बोला गया है हरियाणा में BJP और जननायक जनता पार्टी की गठबंधन की सरकार पर। और उन्होंने ये कहा है कि युवाओं के भविष्य पर बुलडोजर चलाने वाले लोग असुर नहीं तो क्या देवता हैं, ये Randeep Surjewala की ओर से कहा गया है। उन्होंने ये भी कहा कि उनकी बातों को तिल का ताड़ बनाया गया है और वो गीदड़ भभकियों से डरने वाले नहीं हैं, जनता के मुद्दे उठाते रहेंगे। ये Randeep Surjewala कहीं ना कहीं अपने बयान पर माफी मांगने के बजाय जनता से किस तरीके से ये कह रहे हैं कि जनता के मुद्दे उठाते रहेंगे, यानी आप किस तरीके का ये दोहरा रवैया अपना रहे हैं। एक तरफ आप जनता को गाली दे रहे हैं और दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि जनता के मुद्दे उठाते रहेंगे। तो ये है कांग्रेस पार्टी की हकीकत जो कहीं ना कहीं लगातार सामने आ रही है। BJP का यही कहना है कि 2024 लोकसभा चुनाव में इनकी हार निश्चित है और उसी हार से ये घबराए हुए हैं। उनका ये पूरा गठबंधन जो है I N D I A के डरा हुआ है। तमाम BJP के नेता इस तरह के बयान दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर Randeep Surjewala को अपने बयान पर अफसोस नहीं है। हालांकि BJP के नेता सीधे तौर पर कांग्रेस पार्टी पर अब मतदाताओं का अपमान करने का आरोप लगा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जिन शब्दों का इस्तेमाल Randeep Surjewala ने किया था और ये कहा था कि युवाओं के भविष्य को मनोहर लाल खट्टर और दुष्यंत चौटाला मंडी में बोली लाकर बेच रहे हैं, नौकरी मत दो, मौका तो दो, BJP जजपा के राक्षसों, तुम लोग राक्षस हो। जो लोग BJP और जजपा को वोट देते हैं और BJP समर्थक हैं वो राक्षस प्रवृत्ति के हैं, वो महाभारत की इस भूमि से आज उन्हें मैं ये श्राप देता हूं। इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल Randeep Surjewala ने किया था, लेकिन उनके इस बयान पर अब उन्हीं की पार्टी के नेता ये कह रहे हैं कि मतदाताओं का वो सम्मान करते हैं, लेकिन उनके नेता ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि उन्होंने मतदाताओं का अपमान किया है। अब सवाल ये है कि ये अपमान उन्हें चुनावों में आने वाले वक्त में कितना भारी पड़ने जा रहा है। इससे पहले जब गुजरात में प्रधानमंत्री के लिए आप शब्दों का इस्तेमाल करते हुए जीतने की कोशिश की तो वहां हार हुई। उत्तर प्रदेश में यही देखा, उत्तराखंड में यही देखा, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को निराशा ही हाथ लगी है। तो ऐसे में अब Randeep Surjewala का ये बयान कांग्रेस पार्टी पर कितना भारी आने वाले वक्त में पड़ेगा ये देखना होगा, क्योंकि एक तरीके का जो घमंड है कि माफी नहीं मांगना, और ये सिर्फ Randeep Surjewala की बात नहीं है, कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी से लेकर चाहे वो तमाम दूसरे लीडर हों, इस तरीके का कहीं ना कहीं हरकतें, इस तरीके की चीजें सामने आ रही हैं और ये चुनाव में कितना भारी पड़ेगी ये आने वाले वक्त में ही देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।